पैरे बच्चों, जैसा आप लोगों को पता है कि हमारे प्रैक्टिकल स्टार्ट हो गई हैं, तो हम आज के प्रैक्टिकल में देखेंगे P-N जंक्षन डायोड, बेसिकली P-N जंक्षन डायोड क्या होता है, जब हम P-Type Semiconductor और N-Type Semiconductor दोनों को आपस में मिलाते हैं, तो जहां पर दोनों पॉइंट मिलती है, उसे हम जंक्षन कहते हैं, तो इन दोनों जंक्षन का हम आज experiment देखते हैं, Semiconductor डायोड है, हम आज दो देखेंगे, वो forward bias देखेंगे, forward bias जब हम P-Type Semiconductor को positive terminal से जोड़ते हैं, और N-Type Semiconductor को जब हम negative terminal से जोड़ते हैं, तो उसे emotional guard यहां पर आप देखो प्यारे बच्चों इसमें forward bias लिखा हुआ है इसमें हम क्या करेंगे सबसे पहले ये हमारा P-type है ये हमारा n-type है हम क्या करेंगे इसको P-type semiconductor को हम इसके positive terminal से पहले connect करेंगे जिससे हमारा ये हो गया कि यह हमारा पहुंसा बाइस हींग है, यह हमारा forward बाइस हींग है, next हम क्या करने जा रहे हैं, next हम इसके जो negative terminal है, हम negative terminal को हम direct इससे नहीं जोड़ेंगे, हम emitter के थुरू, यह न हमारा emitter जो हमारे current को presence को बताएगा, यह हमारा voltmeter जो voltage के presence को बताएगा, अब हम क्या करेंगे इसके negative terminal को emitter के positive से जोड़ेंगे और फिर देन हम इसके negative terminal को battery के negative से जोड़ेंगे बहुत simple experiment है अब हम क्या करेंगे वोल्ट मेटर का positive जो है वो battery के positive terminal से connect करेंगे और voltmeter का negative जो है हम battery के negative terminal से connect करेंगे यह हमारा forward byishing का connection हो गया जो बहुत simple है हम इसमें क्या देखते हैं हम इसमें forward characteristics देखते हैं characteristics का मतलब क्या होता है generally graph draw करना होता है characteristics का मतलब यह नहीं है कि हमें इसके बारे में बताना है तो फिर हम इसको जब हम इसको on करेंगे और हम इसको rotate करेंगे तो हम इसमें यह देखेंगे voltmeter और emitter में आपके fluctuation होगे thank you, thank you so much watching this video